हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में बात करेंगे मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए विज्ञान यानी साइंस के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो 2021 बोर्ड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये है वीडियो का PART 6 और एक से लेके पार्ट फाइव तक देखने के लिए आप चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और प्लेलिस्ट से आप जाके देख सकते हैं। पहला ही प्रश्न होमवर्क आएगा, उसका जवाब हमको कमेंट बॉक्स में चाहिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करके जो बेल आइकॉन आता है उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि पल पल की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और वीडियो शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा, अगर शुरू से अंत तक नहीं देखिएगा तो आपको फायदा नहीं होगा। ये रहा होमवर्क प्रश्न। होमवर्क प्रश्न है, पौधों की पत्तियां हरी किसके कारण से दिखाई देती हैं? ए ऑप्शन है हरित लवक, बी ऑप्शन है हीमोग्लोबिन, सी ऑप्शन है एस्टोमेटा। अगर आपका आंसर जो भी भेजना है तो ये ऐसे मत भेजिएगा कि ए सही है, बी सही है, सी सही है, पूरा इसका नाम लिख के भेजना है कि कौन सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। पहला नंबर प्रश्न से यहाँ पे शुरू करते हैं। पहला नंबर प्रश्न है, सूक्ष्मदर्शी में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? ए ऑप्शन है अवतल लेंस, बी ऑप्शन है उत्तल लेंस, सी ऑप्शन है समतल लेंस, डी ऑप्शन है उत्तल दर्पण। सूक्ष्मदर्शी क्या होता है? जो हमारी आंखों से दिखाई नहीं देता है उसे हम क्या करते हैं, सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं। तो सूक्ष्मदर्शी में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है इसको बताना है। तो किस लेंस का प्रयोग किया जाता है, तो उत्तल लेंस का यहाँ पे प्रयोग किया जाता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है, प्रकाश किसी वस्तु से टकराकर लौटने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जो प्रकाश होता है किसी वस्तु से क्या होता है, टकराकर लौटने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं पूछा गया है। तो उसको क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है प्रकाश का अपवर्तन, बी ऑप्शन है प्रकाश का परावर्तन, सी ऑप्शन है प्रकाश का सीधी रेखा में गमन करना, डी ऑप्शन है प्रकाश का मुड़ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। ये क्या कहलाता है, प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है तीन नंबर, उत्तल दर्पण में किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? जो उत्तल दर्पण होता है उसमें किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है पूछा गया है। तो ए ऑप्शन है उल्टा, बी ऑप्शन है सीधा और बड़ा, सी ऑप्शन है उल्टा और बड़ा, डी ऑप्शन है सीधा और छोटा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, जो सीधा और छोटा बनाता है। इसीलिए चालक वाहन के जो ड्राइवर होते हैं उसके साइड मिरर में जो दर्पण लगा होता है ऐसे छोटा सा, वो किस दर्पण का बना होता है, कौन सा दर्पण उसमें होता है, तो यही होता है उत्तल दर्पण होता है। उत्तल दर्पण क्या करता है, किसी भी वस्तु का एकदम छोटा सा प्रतिबिंब बनाता है और सीधा बनाता है, उल्टा नहीं बनाता है, जिसे पीछे के देखने के लिए, जो जिससे पीछे वाली गाड़ी को देखने में ड्राइवर को आसानी होती है। इसीलिए साइड मिरर के रूप में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है, तो उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है।
आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है चार नंबर, स्पेक्ट्रम में किस रंग का झुकाव अधिक होता है? ए ऑप्शन है लाल, बी ऑप्शन है हरा, सी ऑप्शन है पीला, डी ऑप्शन है बैंगनी। तो स्पेक्ट्रम होता है उसमें किस रंग का झुकाव अधिक होता है? तो बैंगनी रंग का झुकाव क्या होता है? अधिक होता है, ये ज्यादा फैलता है। और लाल क्या होता है? कम फैलता है। तो लाल का झुकाव कम होता है, लाल का झुकाव कम होगा और बैंगनी का झुकाव क्या होगा? अधिक होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? स्पेक्ट्रम क्या होता है? जो रंगों की पट्टी होती है, जो सूर्य की श्वेत प्रकाश होती है, उसे प्रिज्म से हम लोग जब गुजारते हैं तो वो क्या होता है? सात रंगों में विभक्त हो जाता है और इसे पर्दा लगाकर एकत्रित कर लिया जाता है, इकट्ठा एक पर्दे पे उतार लिया जाता है, जिसे हम स्पेक्ट्रम कहते हैं। तो स्पेक्ट्रम किससे प्राप्त किया जाता है? ए ऑप्शन है कांच की सिल्ली से, बी ऑप्शन है अवतल दर्पण से, सी ऑप्शन है उत्तल, उत्तल लेंस से, यहाँ पे डी ऑप्शन है प्रिज्म। तो स्पेक्ट्रम किससे प्राप्त किया जाता है? प्रिज्म लगा के प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है छह नंबर, साइड मिरर के रूप में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? जो साइड मिरर होता है, जो चालक के साइड मिरर में जो दर्पण लगा होता है, बगल में जो दर्पण लगा होता है चालक के, उसमें किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? अभी बताए हैं। ए ऑप्शन है उत्तल दर्पण, बी ऑप्शन है समतल दर्पण, सी ऑप्शन है अवतल दर्पण, डी ऑप्शन है सभी। तो यहाँ पे देखिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। और क्यों किया जाता है? क्योंकि ये छोटा और सीधा प्रतिबिंब बनाता है। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है, चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? जब कोई अंतरिक्ष यात्री चंद्रमा पर खड़ा हो, उसके बाद आकाश में देखे तो आकाश कैसा दिखाई देगा? ए ऑप्शन है नीला, बी ऑप्शन है उजला, सी ऑप्शन है काला, डी डी सी ऑप्शन है लाल, डी ऑप्शन है काला। तो अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देगा? काला दिखाई देगा। और काला किस लिए दिखाई देगा? क्योंकि अब चंद्रमा पे वायुमंडल नहीं है और उसके ऊपर भी वायुमंडल नहीं है, तो वायुमंडलीय अपवर्तन नहीं हो पाएगा, जिससे आकाश कैसा दिखाई देगा? हमको काला दिखाई देगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है आठ नंबर, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? ए ऑप्शन है वाट, बी ऑप्शन है ओम, सी ऑप्शन है एम्पियर, बी ऑप्शन है वोल्ट। तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है? तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है ओम। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। और ओम का सिंबल कैसा होता है? ऐसा होता है ओम का सिंबल। तो सिंबल भी दे देता है तो सिंबल भी आप पहचान सकते हैं। अब ऐसा होता है तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है, विद्युत हीटर में किस तार की कुंडली विद्युत हीटर में किस तार की कुंडली, विद्युत हीटर का जो तार होता है वो किस कुंडली की बनी होती है? ए ऑप्शन है नाइक्रोम, बी ऑप्शन है प्लेटिनियम, सी ऑप्शन है लोहा, डी ऑप्शन है तांबा। जो विद्युत हीटर होता है उस जो उसमें तार होता है वो तार जो कुंडली होती है वो किसकी बनी होती है? तो किसकी बनी होती है? नाइक्रोम की बनी होती है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है दस नंबर, ए मीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है? ए नंबर ऑप्शन है समानांतर क्रम में, बी ऑप्शन है श्रेणी क्रम में, सी ऑप्शन है दोनों क्रम में, डी ऑप्शन है ऊपर में। तो ध्यान दीजिएगा ए मीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है? तो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक क्या होता है? ए ऑप्शन है किलो वाट, बी ऑप्शन है वाट, सी ऑप्शन है वोल्ट, डी ऑप्शन है एम्पियर। जो विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक है वो क्या होता है? तो ये क्या होता है? किलो वाट होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि पल पल की नोटिफिकेशन मिलती रहे, और वीडियो को तो जरूर लाइक कीजिएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है बारह नंबर, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? ए ऑप्शन है जूल, बी ऑप्शन है वाट, सी ऑप्शन है किलो वाट, डी ऑप्शन है एमीटर। तो विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक पूछा है तो विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? तो वाट होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? वाट क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। तेरह नंबर प्रश्न है श्वसन कैसी रासायनिक अभिक्रिया है? ए ऑप्शन है ऊष्मा शोषी, बी ऑप्शन है ऊष्मा क्षेपी, सी ऑप्शन है मंद दहन, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। जो श्वसन होता है वो कैसी रासायनिक अभिक्रिया होता है? तो ऊष्मा क्षेपी होता है, जिसमें ऊष्मा का उत्सर्जन होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है चौदह नंबर, कौन से पदार्थ को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? कौन सा पदार्थ है जिसे चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? ए ऑप्शन है मैग्नीशियम, बी ऑप्शन है एल्यूमिनियम, सी ऑप्शन है लेड, डी ऑप्शन है सोडियम। तो यहाँ पे पूछा गया है किस पदार्थ को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है, तो सोडियम को आसानी से काटा जा सकता है चाकू से। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न, ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार पूछता है, सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है। तो सोडियम का परमाणु संख्या आप हमेशा याद रखिएगा, ए ऑप्शन है बारह, बी ऑप्शन है ग्यारह, सी ऑप्शन है सोलह, डी ऑप्शन है दस। तो सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है, तो ग्यारह होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है, ग्यारह होता है। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न।
अगला नंबर प्रश्न है, सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है? ए ऑप्शन है पीला, बी ऑप्शन है लाल, सी ऑप्शन है हरा, डी ऑप्शन है नीला। जो सिल्वर क्लोराइड होता है उसका रंग कैसा होता है, ये भी पूछा गया प्रश्न है पिछले वर्षों में। तो सोडियम क्लोराइड का रंग कैसा होता है, तो हरा होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है सत्रह नंबर, उच्च वासीय अम्लों के सोडियम लवण को कहते हैं। जो उच्च वासीय अम्लों के सोडियम लवण होते हैं उसे क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है अपमार्जक, बी ऑप्शन है साबुन, सी ऑप्शन है प्लास्टिक, डी ऑप्शन है रबड़। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा साबुन, यानी बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा। बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। उच्च वासीय अम्लों के सोडियम लवण को क्या कहते हैं, साबुन कहते हैं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न अठारह नंबर, ताजे दूध का पीएच मान कितना होता है? जो ताजा दूध होता है उसका पीएच मान कितना होता है? ए ऑप्शन है चार, बी ऑप्शन है पाँच, सी ऑप्शन है छः, डी ऑप्शन है सात। तो दूध का पीएच मान कितना होता है ताजे दूध का, वो भी तो कितना होता है सिक्स, यानी छः क्या होता है, इसका पीएच मान क्या होता है छः, यानी सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। छः है तो ये क्या होगा, अम्लीय होगा कि क्षारीय होगा? तो ये क्या होगा, अम्लीय होगा। अम्लीय कहाँ से होता है, जीरो से लेके सात के बीच में जो भी होता है वो क्या होता है, अम्लीय होता है। और सात से लेके चौदह के बीच में क्या होता है, जितना भी पदार्थ होता है वो क्या होता है, क्षारीय होता है। तो दूध क्या होता है, अम्लीय होता है, जिसका पीएच मान कितना होता है छः। काफी महत्वपूर्ण है, आप इसे याद कर सकते हैं। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? कौन सा ऐसा अधातु है जो कमरे के ताप में द्रव जैस, जैस द्रव होगा होता है? ए ऑप्शन है ब्रोमीन, बी ऑप्शन है पारा, सी ऑप्शन है तांबा, डी ऑप्शन है एल्यूमिनियम। तो कौन ऐसा अधातु है जो कमरे के ताप पर द्रव के रूप में पाया जाता है? तो कौन सा है, ब्रोमीन है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है बीस नंबर, हीरा और ग्रेफाइट किसका अपरूप है? ये भी पूछ लेता है कि हीरा किसका अपरूप है, और ये भी पूछ लेता है ग्रेफाइट किसका अपरूप है। ग्रेफाइट से क्या बनता है हम लोग का, जो पेंसिल का नीब होता है वो बनता है, और हीरा तो आपको पता है। तो यहाँ पे पूछा है हीरा और ग्रेफाइट किसका अपरूप है? ए ऑप्शन है लोहा का, बी ऑप्शन है मैग्नीशियम का, सी ऑप्शन है कार्बन का, डी ऑप्शन है एल्यूमिनियम का। तो हीरा और ग्रेफाइट किसका अपरूप है? तो कार्बन का है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सी, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है यहाँ पे इक्कीस नंबर, प्राकृतिक संसाधन निम्न में से कौन है? इसमें से बताना है आपको प्राकृतिक संसाधन कौन है। ए ऑप्शन है वन, बी ऑप्शन है जल, सी ऑप्शन है कोयला, डी ऑप्शन है सभी। तो यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं। जो प्राकृतिक के द्वारा होता है जिसे हम नहीं बना सकते हैं, जिसे मानव नहीं बना सकता है उसे क्या बोलते हैं हम लोग? प्राकृतिक संसाधन बोलते हैं, जो अपने से होता है। तो ये हो गया वन हो गया, जल हो गया, कोयला हो गया, ये सारा प्राकृतिक बनाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ये सभी क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा, ये सारे प्राकृतिक के देन है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है सीएफसी का उच्च व्यापक उपयोग होता है, यानी सीएफसी ये भी पूछ लेता है कि सीएफसी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो क्लोरोफ्लोरो क्या होता है? कार्बन होता है। सीएफसी का फुल फॉर्म क्या होता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इसका व्यापक यानी अधिकतर उपयोग कहाँ पे होता है? ए ऑप्शन है एयर कंडीशनर यानी एसी में, बी ऑप्शन है रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज में, सी ऑप्शन है इन, इंजनों में, डी ऑप्शन है सभी में। तो यहाँ पे पूछा गया सीएफसी का व्यापक उपयोग कहाँ पे होता है? तो फ्रिज में होता है सीएफसी का ज्यादा उपयोग। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। और यही क्लोरोफ्लोरो कार्बन से ही क्या होता है, ओजोन परत जो हमारा है उसमें छिद्र होते जा रहा है। आइए देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है तेईस नंबर, चिपको आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? ए ऑप्शन है 1970, बी ऑप्शन है 1980, सी ऑप्शन है 1975, डी ऑप्शन है 1974। तो चिपको आंदोलन का शुरुआत कब हुआ था? 1970 में। और कहाँ पे हुआ था, किस राज्य में हुआ था? तो उत्तराखंड में हुआ था। और किस जिले से? तो गढ़वाल जिले से हुआ था। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला नंबर प्रश्न। अगला नंबर प्रश्न है मृत शरीर को पाचन करने वाले जीव को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है उत्पाद कहते हैं, बी ऑप्शन है अपघटक कहते हैं, सी ऑप्शन है स्वपोषी कहते हैं, डी ऑप्शन है परभोक्ता कहते हैं। जो मृत शरीर को पाच-, पाचन करते हैं उसे क्या कहते हैं? अपघटक कहते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। यहाँ पे हमारे महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न समाप्त होते हैं। तो वीडियो को तो जरूर लाइक कर दीजिएगा और शेयर तो जरूर करना है अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो बेल आइकन आएगा उससे जरूर प्रेस कीजिएगा कि जब, जब भी हम वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंचे। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।